हालो फ्यो जोशी जोशी वेलकम बैक टो मैं चैनल फ्योशी वोल्ड आज मैं आपके लिए जैपनीज बील ड्राम अनिके डाइनिंग एपिसोड फोर लेकर आई हूँ अगर अभी तक आपने बाके के एपिसोड नहीं देखे हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी प्लीज डू चैक इट आउट शो विडाउट फॉर्दर अडो लेट्स केट इंटो डा वीडियो एपिसोड के शुरुबात में हम देखते हैं कि इची जो गाउ जाने के लिए अपने सारे काम खत्म करने में लगा हुआ होता है तब ही कोमाची इची जो को कुछ जरूरी बात करने के लिए साइड में ले जाती हैं कुमाची इचीजो को इस वीकेंड उसके लिए सामय निकालने के लिए कहती है दरसल इस संड़े उसे अपने सेक्षिन चीफ टेसी के साथ आफिस में अकेले काम करना है और वो उसके साथ अकेले काम करना नहीं चाहती है इची जो थोड़ा सोच में पड़ जाता है क्योंकि उसे माहिरों के गाउ भी जाना है कुमाची को बुरा लगता है कि वो अपने काम के लिए इची जो को अपने गर्लफरंड से मिलने जाने से रोक रही है पर बिचारी के पास इची जो से मदद मांगने के लावा कोई चारा भी नहीं होता है इची जो जैसे कुमाची को बताने वाला होता है कि उसकी कोई गर्लफरंड नहीं है इससे पहले हीरो तो वहां आकर इची जो को बताता है कि तेसी उसे बुला रहा है इची जो कुमाची की मदद ना कर पाने के लिए माफी मांगता है और वो जब बताता है कि उसे घर पर कोई काम है ही रोटी कुमाची से पूछने की कोसित करता है कि उसे कोई दिक्कत है क्या पर कुमाची बिना उसे कुछ बताए वहां से चली जाती है नेक्ट सीन में इचीजो हमेशा की तरह देर रात तक फाइनली अपना काम पूरा कर लेता है और अपनी स्ट्रेस दूर करने के लिए शुबा-शुबा ही गावा आ जाता है जहां पर स्टेशन के बाहर माहिरो से पिक करने आया होता है घर पर माहिरो इस बार इचीजो को मलेशन होट पॉट डिस्ट बनाना सिखाता है एका करके माहिरो इचीजो को सारे इंग्रीडेंट्स और मशाले के बारे में बताता है इची जो को फिर से आफिस के कपड़ों में दे कर माहिरों पूश्टा कि क्या वो इस बार भी बहुत देर तक काम कर रहा था इची जो बताता है कि आफिस में उसे इतना काम था कि वो तो यहां आ भी नहीं पा रहा था Boss नहीं उसके बहुत सारे काम दे दिये था और उसकी एक Guru कल एक Sunday को इंसे काम पर आने के लिए कह रही थी जो बताता हु कि उस जूनियर ने के बारे में सोचता हैं ताकि से साथ में पुष्टा खें intensIP माहिरों इस भात पर यह चीजों Get रेंगते हैं उसकी गौर्पिर्ट में पूश्टा है इस चीजे उसकी गौर्ल्फरंड के बारे में पूशंटा है जिस पर माहिरो उसे एड़वाई देता है कि इचीजों को अपने लिए एक ऐसा इंसान ढोड़ना चाहिए जो उसे वो जैसा है वैसा ही अपना सके ये सुनकर इचीजों पूछता है कि क्या माहिरो के लाइफ में ऐसा कोई इंसान है माहिरो थोड़ा हिचके चाहते हुए बताता है कि वो किशी को डेट नहीं करता है पर वो किशी को पसंद जरूर करता है उसके बार वो लोग खाना बनाने लगते हैं माहिरो इचीजों को थोड़ा सा केयरफुल रहने के लिए कहता है क्योंकि कहीं गलती से वो खुद को हॉट ना करले माहिरो को स्रिम क्लीन करते देख इचीजों को भी क्लीन करने का मन करने लगता है इचीजों को स्रिम क्लीन करना सिखाने में माहिरो अंजाने में उसके बहु पुरा लग रहा हैं जी जोुआ को यह मदद मागने के लिए यहां तक आ जाती है कि फिर सबने कपड़े उतारने लगता है जैसे वह अपने पैंट उतारने वाला होता है तभी माहिरों वहां आ जाता है इथी जो जल्दी से अपने कपड़े पहनता है और जूड बोलता है कि वह तो बस खाने से पहले अपने कपड़े बदल रहा था माहिरों कोमाची को अंदर लेकर आता है कोमाची को वहा से कुछ भी नहीं खाया था, कुमाची थोड़ा सा इंबारस फिल करती है, बात करने से पहले वो लोग पहले खाने के बारे में सोचते हैं, इसी जो नहीं चाह रहा होता है, कि माहिरों से इस सिच्विशन में अकेला छोड़ कर जा, इसलिए वो रीहो को कॉल करके आने के दरशल ये तब से सुरू हुआ, जब एक बर काम खत्म करके वो और तेसी साथ में घर जा रहे थें, घर जाने से पहले वो लोग साथ में खाना भी खाये थें, तब से तेसी आफिस में कुमाची से बात करने का, उसके साथ समय बिताने का बहाना ढूरने लगा, और तो और उसे वो ये भी पुछता है कि उसकी साधी हुई के नहीं, उसके बाद वो आफिस के बाद भी उसके साथ ही घर जाने को बोलता था, शुरुआत में तो उसे कुछ समझ नहीं आया, पर जब ये बार बार होने लगा तब उससे समझ में आने लगा कि यहां हो क्या रहा है, कुमाची को समझ में आ रहा होता है कि टेसी इंडारिकली उसे उसकी वाइफ बनने के लिए बोल रहा है, कुमाची की बाते सुनकर माहिरों को भी यकीन हो जाता है कि टेसी उसे फ्लॉट कर रहा है, यही कारण होता है कि कुमाची संडे को टेसी के साथ अकेले आफिस में का वो जानती है कि तेसी की नियत खराब नहीं है इसलिए वो इस प्रामे को बिना किसी प्राबलम के खत्म करना चाहती है माहिरों को कुमाची के लिए बुरा लगता है इसलिए वो इस चीजों को कल कुमाची के साथ काम पर जाने के लिए कहता है पर इचीजों को लगता है कि इससे तो problem कुछ समय के लिए ठीक होगी इसलिए इस परिशानी को हमेशा के लिए खट्म करने के लिए कोमाची इचीजों को उसका boyfriend बनने का नाटक करने के लिए कहती है इस चीजों को सोचता दे कुमाची को लगता है कि वो अपनी girlfriend के वज़े से धिरक रहा है लेकिन इस बार इचीजों बता देता है कि उसकी कोई भी girlfriend नहीं है लोगों को बस गलत फायम है कुमाची खुश हो जाते कि अब तो इचिजो उसका boy friend बनने का नाटा कर ही सकता है उसे यगीन होता है कि इचिजो ये काम अच्छे से करेगा माहरो इचिजो को कुमाची की मदद करने के लिए कहता है क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि वो सचमिस की girlfriend है कुमाची माहिरों की तारीफ करती है इची जो कुमाची की मदद करने के लिए मान जाता है खुशो कर कुमाची इची जो को खाना सर्फ करती है इची जो मसरूम नहीं खाता है इसलिए वो से खुद ही ले लेती है और इचीजो को शर्म्प पसंद इसलब वो से श्र्मप देते हैं कोमाची को इचीजो की हर पसंद और नापसंद के बारे में पता होता देख माहिरों को अच्छा नहीं लगता अगले दिन ओफिस में तेसी खुशी खुशी आता है पर जैसे ही वो इचीजों को भी देखता है उसका मुट खराब हो जाता है रोज चुप चाप जाकर अपने डेस्क पर बैट जाता है इचीजों खुद को हिम्मत देता है कि वो ये कर सकता है यहाने से पहले कल रात को ही कोमाची चीजों को सारा प्लान समझा देती है कि उन्हें अपनी बातों पर यकीन दिलाने के लिए क्या क्या करना है सबसे पहले कोमाची जान मुझकर टेसी के पर डॉक्युमेंट्स लेकर जाती है जिसमें एक नोट लिखा होता है ये दिखाने के लिए कि उसके और इचीजों के बीच नोट के जड़े प्राइविट बाते हो रहे हैं ताकि टेशी को अंदाजा लग सकी कि वो लोग डेट करें पर कुमाची का प्लान फेल हो जाता है क्योंकि टेशी का उस नोट पर ध्यान ही नहीं जाता है इसलिए वो अपने नेक्स प्लान पर आती हैं इसमें कुमाची इचीजों को उनके सर नेम से नहीं बलकि निक नेम से बुलाने के लिए कहती हैं इसके लिए वो लोग पहले ही प्रैक्टिस कर चुके थे कौमाची चीजों को प्यार से शूटा बुलाने की प्रैक्टिस करती है ये देखकर माहिरों को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है आफिस में वो लोग टेशी को शुनाने के लिए एक दूसरे को निक नेम से पुकारने लगते हैं जिससे सुनकर टेशी भी चौक जाता है उनका अगला प्लान होता है कि वो लोग एक दूसरे के चेहरे को पास मिला कर बात करेंगे माहिरों जल्दी से उन्हें रोग देता है ये कहा कर कि उन लोगों को ये सब करने की जरूरत नहीं है लेकिन कौमाची माहिरों की बात को नहीं मानती है क्योंकि उसे लगता है कि ये करना जरूरी है आफिस में कौमाची और इची जो ऐसा ही करते हैं तेसी से ये सब देखा नहीं जाता और वो उठकर वहां से चला जाता है थोड़ी देर के बाद इची जो काम के सिलसिले में तेसी के पास जाता है पेसी इची जो को ड्रिंक देकर कहता है कि इची जो को बताना चाहिए था कि वो और कुमाची एक दूचे को डेट कर रहे हैं इची जो बस शौरी ही बोल पाता है पेसी कहता है कि कुमाची के साथ डिनर पर जाकर उसे एक उमीद से आ गई थी उस दिन उन लोगों ने बहुत मज़ा किया था भले उनकी बाते फ़ानी थी पर कोमाची को स्माइल करता देख उसे खाना और भी टेश्टी लगने लगा था उसके साथ रहकर वो अपने काम को भूल गया था वो इतने एकसाइटेड हो गया था कि उसे अपने उम्र भी याद नहीं रही इची जो छुप चाप उसकी बात सुनता है उसके बात तेशी कोमाची को उसके बरताओ के लिए माफी मांगता है और घर जाने से पहले वो फिर से इची जो को बहुत सारा काम पकड़ा देता है इची जो बिचारा चाहकर भी मना नहीं कर पाता है कुमाची इची जो को परिशान करने के लिए और उसके मदद करने के लिए ठाइं क्यों बोलती है नेक्स सीन में इचीजों काम खत्म करके ठका हारा घर आता है और अपने लिए नूडल्स बना कर अपने कपड़े खोल कर खाने बढ़ जाता है पर उसे इस बार खाकर हमिशा की तरह आराम नहीं मिलता है दूसरी तरफ माहिरो इस चीजों को मेसेज करके पूछना चाह रहा होता है कि उनका प्लान कैसा गया पर वो मेसेज़ डिलीट कर देता है और खुद को तशल्ली देता है कि उसे तो इस बाते कोई परक भी नहीं पड़ता है इस चीजों से बाते करने के लिए माहिरो इस चीजों को चांद की फोटो खीच कर भेज देता है तब ही लियों वहाँ आकर बताता है कि जापान में अगर कोई कहे कि चांद कितना खुबशूरत दिख रहा है इसका मतलब वो I love you बोल रहा है माहिरों को इस बारे में पता नहीं होता है उसे तो चिंता होने लगती कि उसने तो इस चीजों को आल्रेडी चांद की फोटो भेज दी है इधर इस चीजों तेसी की बातों के बारे में सोच रहा होता है तब ही उसे माहिरों का मेसेज मिलता है मैसेज देकर इस चीज़े स्माइल करने लगता है और रिपलाय करता है कि वो अगले विकेंड साथ में खाने के लिए फिर आएगा इस चीज़ों को एक फल के लिए ऐसा लगने लगता है कि अगर माहिरों के शाथ उसे खाकर खुशी मिलती है तो जैसा तेसी ने कहा कही उसे माहिरों पसंद तो नहीं आने लगा लेकिन इस चीज़ों जल्दी से इस ख्याल को अपने दिमाग से निकाल देता है इस चीज़ों का मेसेज पाकर माहिरों बहुत खुश हो जाता है माहिरों को खुछ दे कर लियों को भी अच्छा लगता है इचीजों भी चान्ड की फोटो भेज कर कहता है कि यहां का चान्ड भी बहुत खुप्शूरत लगता है एपिसोड के एंड में हमें माहिरों और इचीजों के पास्ट की जलक दिखाई जाती है जब वो लोग श्कूल में थे और इस तरह एपिसोड फूर यहीं पर खत्म होता है अगर आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप मेरे वीडियो को लाइक और कॉमेंट कर सकते हैं और मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाब बाई